हेलो दोस्तों and welcome to Auto Gear India. तो आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं tata LPT 2818 काउल के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका काउल मॉडल है और अभी जिस हिसाब से मार्केट चल रहा है उसमें जो सबसे ज़्यादा डिमांड है वो इसी ट्रक की एक तरीके से देखा जाए तो, क्योंकि आप पीछे भी देख सकते हैं कि इसके बहुत सारे मॉडल यहाँ पे खड़े हैं। तो इस वीडियो के अंदर इसकी कंप्लीट डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, इसकी प्राइस की स्पेसिफिकेशन और इसकी कंप्लीट डिटेल्स। अगर आपको हमारी ट्रक पसंद है प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर दबा देना। तो जिसकी एक्स शोरूम प्राइस है अराउंड साढ़े उनतीस लाख के समथिंग इसकी एक्स शोरूम प्राइस है, twenty nine lakh fifty thousand के समथिंग, और six years six lakh kilometre on drive line और three years three lakh kilometre on vehicle warranty मिलती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे बहुत सारे ही ये टेन व्हीलर ट्रक खड़े हैं अट्ठाईस अट्ठारह। तो सबसे पहले इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो आपको फ्रंट कुछ इस तरीके का मिलता है, ये काउल विद चेचिस वाला मॉडल है और ये जो काउल मिलता है आपको पुराना वाला मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये एक ही कलर में आता है, वाइट कलर में। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बार ओवरऑल लुक इसका। आ, एक आ, जो बयालीस पच्चीस आता है यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे, और अड़तालीस पच्चीस आता है, उसमें आपको नए वाले काउल मिलते हैं, लेकिन इसमें आपको पुराना वाला ही काउल मिलता है। लेकिन इसके अंदर आप सिग्ना केबिन भी ले सकते हैं और प्राइमा केबिन भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सामने वो सिग्ना केबिन कुछ इस तरीके का मिलता है आपको, और प्राइमा केबिन अभी अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे अट्ठाईस अट्ठारह सी की बैजिंग, यहाँ पे टाटा की बैजिंग, यहाँ पे बी एस सिक्स की बैजिंग मिलती है आपको। और यहाँ पे आफ्टर मार्केट बनता है तब यहाँ पे दो लाइट फिट हो जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ओवरऑल। और ये मेटल बम्पर मिलता है, काफ़ी सॉलिड मेटल बम्पर मिलता है इसमें आपको, और उसके अंदर ही दो लाइट्स इंटीग्रेटेड मिलती है, और नीचे भी आपको बम्पर मिलता है मेटल का। और ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी शानदार है इसकी। फ्रंट के अंदर आपको फोर आई बीम रिवर्स इलियो टाइप एक्सल मिलता है, और जो सस्पेंशन मिलता है वो पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग मिलता है। ओवरऑल क्वालिटी काफ़ी अच्छी है ट्रक की, और जो सस्पेंशन वगैरह है उनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, बम्प्स वगैरह फील नहीं होते और ट्रक काफ़ी स्टेबल रहता है रोड पे, स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है इस ट्रक की।
अब जब लोड की कैपेसिटी इतनी अच्छी है तो लोड भी तो तगड़ा मिलना चाहिए। इसके लिए आपको यहाँ वहाँ हजार फोन करने की जरूरत नहीं है। एक vahak ऐप ही काफ़ी है जहाँ पे आपको twenty four into seven load और लॉरी बुक करने का ऑप्शन मिल जाता है, वो भी पूरे इंडिया से। और तो और इसके लिए आपसे कोई भी कमीशन नहीं लिया जाता, मतलब गाड़ी भर के लोड वो भी जीरो परसेंट कमीशन पर। vahak के फ्री ऐप से आप ऑल ओवर द इंडिया के ट्रांसपोर्टर से जुड़ सकते हैं और अपना जो ट्रांसपोर्ट बिजनेस है उसको इंक्रीज कर सकते हैं। आज दस लाख से ज़्यादा गाड़ी मालिकों ने vahak ऐप पे भरोसा दिखाया है, तो आप क्यों पीछे हैं? मैंने ऐप की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप उसको वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। अब आपकी गाड़ी नहीं रुकेगी।
यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बार इसका ओवरऑल लुक। ग्राउंड क्लियरेंस भी अच्छा है तो ईजिली ये ख़राब रास्तों पे भी जा सकता है। टायर मिलते हैं वो जेके टायर के टायर मिलते हैं, और टायर साइज है two ninety five ninety R twenty के टायर्स मिलते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जेके टायर के टायर हैं। टायर की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, ग्रिप वगैरह काफ़ी अच्छी मिलती है यहाँ पे टायर की। ओवरऑल जो मटेरियल यूज़ किया है वो भी काफ़ी अच्छा यूज़ किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं टाटा ने बहुत ही अच्छा मटेरियल यूज़ किया है यहाँ पे।
और अब इसके फ्यूल टैंक के बारे में बात कर लेते हैं। पॉलीमर टैंक मिलता है तीन सौ पैंसठ लीटर का। अगर बत्तीस फीट वाला वेरिएंट लेते हैं आप तो उसके अंदर आपको दो तीन सौ पैंसठ लीटर के फ्यूल टैंक मिलेंगे। एंटी फ्यूल थेफ्ट के साथ आता है। और और यहाँ पे ये इसका ओवरऑल लुक एक बार आप देख सकते हैं। साइड में जो है वो एड ब्लू टैंक है, ये साठ लीटर का एड ब्लू टैंक मिलता है और साइज़ काफ़ी अच्छा है। वायरिंग वगैरह देख सकते हो प्रॉपर है, बिल्कुल अच्छे से टाटा ने यहाँ पे वायरिंग की है। और ये इसके पीछे वाले टायर्स, ये भी सेम आपको जेके टायर के मिलते हैं और सेम टायर साइज़ मिलता है। और यहाँ पे एक बार आप ओवरऑल लुक देख सकते हैं इसका। ट्यूब टायर मिलता है दोस्तों इसके अंदर, और जो ग्रिप वगैरह है वो भी काफ़ी अच्छी है टायर्स की, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो फ्रेम वगैरह है वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है इसके अंदर आपको, लेडर टाइप स्ट्रेट फ्रेम मिलता है इसके अंदर। अब इसके रियर एक्सल के बारे में बात कर लेते हैं तो रियर में आपको R A one zero nine R R मिलता है और सिंगल रिडक्शन हाइपोड गियर्स मिलते हैं। बाकी अगर सस्पेंशन की बात कर ली जाए तो सेमी इलेप्टिकल स्प्रिंग सस्पेंशन मिलता है जो कि बेल क्रैंक के साथ आता है। सस्पेंशन भी काफ़ी अच्छा है इसका पीछे का, और बहुत ही लाइक अच्छे खासा लोड ले जा सकता है ये, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसको लोड ले जाने में। और एक्सल भी अच्छा है। ये इसका स्पेयर व्हील देख सकते हैं आप यहाँ पे, और पीछे देख सकते हैं आप यहाँ पे पीछे आपको ये टेल लाइट्स मिलता है, एलईडी टेल लाइट है जिसका दूर तक आपको दिख जाएगा। और नीचे एक बम्पर मिलता है, प्लस पांच रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलते हैं इसमें, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। चिचिस की थिकनेस है वो आठ पॉइंट पाँच एम एम की है और सात एम एम की है। दो ऑप्शंस मिलता है आपको, अड़तीस सौ अड़सठ सौ जो एम एम का व्हील बेस है उसमें आपको मिलता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका बी एस सिक्स सिस्टम है पूरा, जो एग्जॉस्ट सिस्टम है पूरा इसका। और ये ड्यूल बैटरीज, और यहाँ पे बैटरी कट ऑफ स्विच मिलता है। बैटरी भी अच्छे से प्रॉपरली यहाँ पे सेव की गई है। इसके अंदर आपको टाटा का जाना माना क्यूमिन्स 5.6 लीटर का सिक्स सिलेंडर इंजन मिलता है जो 186 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है 2300 आरपीएम पे और 850 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करता है अराउंड 1000 से 1600 आरपीएम पे। वहीं पे अगर क्लच की बात कर ले तो 380 एम एम डाई की क्लच मिलती है। क्लच काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बड़ी क्लच मिलती है और सिक्स स्पीड ट्रांसमिशन मिलता है। तो क्लच और ट्रांसमिशन का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है इसका। स्मूथ गियरिंग है, प्लस जो टॉर्क कर्व है वो भी काफ़ी अच्छा है। टॉर्क बहुत ही इनिशियली आपको मिलना स्टार्ट हो जाता है, तो लोड उठाने में कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं आती है इसको, तो एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। बाकी ये आपको वेरिएंट्स में मिलेगा वो 22 फीट, 24 फीट, 27 फीट और 32 फीट के वेरिएंट में मिलेगा। उसी के हिसाब से प्राइस भी इसकी वेरी करती है। और व्हील बेस चालू होता है वो अड़तालीस सौ एम एम से एम एम से व्हील बेस इसका चालू होता है और सड़सठ सौ पचास एम एम तक जाता है इसका, या फिर आप कह सकते हैं लगभग अड़सठ सौ एम एम तक इसका व्हील बेस जाता है। और अगर आप अड़सठ सौ एम एम व्हील बेस वाला या फिर बत्तीस फीट वाला मॉडल ले लेते हैं तो उसके साथ आप दो तीन सौ पैंसठ लीटर के फ्यूल टैंक भी ले सकते हैं, जो कि एक टाटा ने बहुत ही अच्छी चीज़ की है, क्योंकि वो बहुत ही लॉन्ग जर्नीज पे जाता है तो बार बार रिफ्यूलिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी।
और बाकी तो इसके अंदर आप अगर केबिन वाला मॉडल लेते हैं तो अट्ठाईस अट्ठारह टी मॉडल आएगा वो सिग्ना केबिन के साथ, वो भी ले सकते हैं। और इसके अंदर ऑटोमेटिक भी मॉडल आता था, वो बी एस फोर में आता था, I think so B S six में उसको टाटा ने डिसकंटिन्यू कर दिया है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आता था वो। और उसकी वीडियो में यूट्यूब पे मिल जाएगी आपको, हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं। अब इसके केबिन के बारे में बात कर लेते हैं, तो यहाँ एक बार इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हैंड ब्रेक लीवर मिलता है इसका, और यहाँ पे इसके मल्टीमोड स्विचेस वगैरह सारे हैजार्ड लाइट, एबीएस वगैरह सबके स्विचेस मिलेंगे। लाइट है, मीडियम और टर्बो, हैवी मोड वगैरह सब कुछ मिलेगा यहाँ पे। जो पावर्स वेरी वगैरह होती है, फ्यूल इकोनॉमी इंक्रीज होती है, यहाँ से हेडलाइट और यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल है। ये गियर नॉब लीवर है, यहाँ पे आपको ब्लोअर मिल जाता है। और ये इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जिसके अंदर आपको आरपीएम मीटर मिलता है और टेम्परेचर मीटर मिलता है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पीडोमीटर मिलता है और फ्यूल गॉज मिलता है। करंटली ये 5.3 की एवरेज शो कर रहा है, लेकिन अराउंड आप मान के चल लीजिए लगभग चार के समथिंग एवरेज तो दे ही देगा, साढ़े चार, चार के समथिंग आप मान के चल लीजिए एवरेज, क्योंकि अभी खाली था तो खाली 5.3 एवरेज शो कर रहा है ये। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर दबा देना। अगर आपको किसी और ट्रक की वीडियो देखनी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम उस ट्रक की आपके लिए वीडियो जल्दी जल्दी लेके आएंगे। सो दोस्तों thank you for watching this video.